जै जोहार 36 गड़ रात का समय है और आपका भाई निकल रहा है इंडोनेशिया के लिए वो भी रायपूर से हम जा रहे हैं 36 गड़ से 36 गड़ टू इंडोनेशिया तो मैं अभी हूँ रायपूर एयरपोर्ट में इसके बाद रायपूर से मैं निकलूँगा कलकथा के लिए खाखवता के लिए उसके बाद मलेशिया उसके बाद इंडोनेशिया तो मेरे इस वीडियो में आपको मैं पूरी जानकारी दूँगा वीडियो लंबा होगा हो गई सुबह से दिन, दिन से रात, रात से फिर शाम, शाम से फिर रात, यह सब होने वाले हैं, तो अगर आप प्लान करने वाले हैं, और इंडोनेशिय जाने का ना, तो मेरा यह वीडियो देख लेना, A to Z details मिलने वाला है, किधर से किधर entry मिलने जाना है, किधर से visa लेना है, किधर से boarding pass लेना है, ये पूरा detail कैसे flight में बैठना है, क्या, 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 ये सब मैं पूरा detail आपको देने वाला हूँ, तो मेरे ना ये वीडियो पे ना बने रहीएगा, ठीक है, तो चलिए फिर हम रा है प्लाइच कट्ता मनें समय पर देखते है किपने दर तक मनें पर रहता है शाडूला पर निकलता है या निकलता है लेट्स आप कुछ सक्षी कुछ स्काइब हो गया है बहुत सय स़ए मजा आता हो उन product करunkे तो सद्रों किम्स बहुत ćब लिटाए-पूर लिसम !! कि दाएपुर की सही को मैं मतायाट के श ersक्रा नहीं अप्षु आफ्षक नहीं रहे वाहता है她 दोट की आपनेशनीến दाप्रन ना प्लिशोय को क्वे wtf एयरपूर्ण के इस सबसे पीछे साउंड आए साउंड मत उस अच्छाड़ निश हतने हैं तो अब मैं यहाँ से निकलता हूँ, फ्लाइट अभी भी ऑन टाइम है, देखते किते देट तक टाइम में रहता है, आगे एक अपडेट देता हूँ, तो बने रहीएगा फ्लाइट अभी टाइम पर ही निकल रही है, बोर्डिंग चाले हो गई है, तो मेरा पहला फ्लाइट खलकाता के लिए है, तो मिलते हैं कलकाता में है अपने निर्धारिट सीटों के ऊपर वाले ओवर हैड बिंस में और छोटे बैक्स को सामने वाली कुर्सी के नीचे रखते औरान के दौरान आप अपनी निर्धारिट सीट में ही बैठे रहें, धन्यवाद, लेडिस और जेंटलमन, वी रिक्वेस्ट यू तो कीप बिग बैग्स अब हम निकलेंगे इंटरनेशनल फ्लाइट के लिए, ठीक है? इसे यहां पर रास्ता बंद कर रहा है, कुछ हम रहा है एरफोर से निकलाए यह रहा अपना इंटरनाशनल ट्रांस्पोर्ट इधर है जैसे कि मैंने दिखाया आपको इसी एरफोर्ट में ही मैं डोमेस्टिक एरफोर्ट है, डोमेस्टिक में लेंडेट हुआ इंटरनाशनल ट्रांस्पोर है, वह सीदह अपने एरफोर्ट से बिना बाहर निकले ही, मैं अंदर ही अंदर जो आप एरिया देख रहे हो, इस एरिया में जश्च उपर चड़ा और जस्ट आगे ही इंटरनेशनल एरपोर्ट है ट्रांजिट है डोमेस्टिक ट्रांजिट भी है दोनों ही उपर से कर सकते हैं तो आने वाले वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा मतलब आने वाले वीडियो पे सॉरी दिमाग खराब हो गया मेरा मतलब अभी मेरे वीडियो पे आगे आपको बताऊंगा कि अब इंटरनेशनल ही जो है ट्रैवलिंग मैं कैसे फ्राइट ले रहा हूं क्या है तो सबसे पहले डीटेल मैं फिर से पहले बोलता हूं जय जोहार 36 गड़ स्टार्टिंग में मैं अच्छे से नहीं बोल पाया था तो मैं फिर से अपने आपको इंट्रो करता हूं तो अभी मैं पहुंच चुका हूं कलकत्ता और डोमेस्टिक लेंडेट कर चुका हूं और ट्रांसफर में मैं अब जाने वाला हूं और जाने से पहले कुछ इंफ्रमेशन देना था इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं ठीक है तो अब मेरा कुछी दियर में मलेशिया के लिए निकलेगा फ्लाइट तो मेरे को रायपूर से कलकत्ता कि जो फ्लाइट पड़ी थ मैं आपको शेयर करने वाला हूँ तो अभी हम कलकत्ता तो पहुंच चुके हैं अब यहां से हम जाएंगे बोर्डिंग पास लेने इंडोनेशिया के लिए तो पहला बोर्डिंग पास कलकत्ता टू कॉलालंपूर कॉलालंपूर टू जकार्टा होगा हाँ बहुत लंबा सफर होने वाला है वह सही शाम को निगला हूँ मेरी फ्लाइट दी रायपूर से कलकत्ता के लिए एट थर्टी को और अभी साड़े दस बज़ रहे हैं और कॉललंपूर के लिए फ्लाइट है मेरे को रात को एक बज़े और मैं कॉललंपूर के टाइम के सबसे मैं साड़े साथ तक मैं देखता हूं यार भूल गया हूं कितना कितना बज़े पहुंचूंगे इतने सारे फ्लाइट लेने अभी मेरे को कंटिनियूसली हाँ तो यह है कि भाई जो कलकता एरपोर्ट में आप लैंडेड होगे ना एरपोर्ट चेंज करने की ज़रू करने के लिए लेफ्ट लीजिए ऊपर चड़िए और इंटरनेशनल एरपोर्ट में इंटरी मारी है तो ज्यादा कंफ्यूजिंग वाला एरपोर्ट है नहीं बहुत सिंपल है और अगर आप 36 गड़ से आ रहे हैं तो आपके लिए तो बहुत इजी है और पहली बाद सफर क अगरा और इंटरनेशनल एरपोर्ट में इंटरी करता हूँ तो वो सब में वीडियो बनाता हूँ हुआ है हम कलकत्था ययर्पूट के बार आई यह जो बार आप देख रहा है यह कलकत्था ययर्पूट है क्योंकि मेरे फ्लाइट कुछ टाइम है तो मैं थोड़ा बार निकीए गया इसे क्यों बात कर रहा हूँ नॉर्मल बात करते हैं थोड़ा इंटर्टेशनिंग तो मैं अभी थोड़ा पाहर साइड निकला हूं क्योंकि मेरे फ्लाइट में टाइम है कि इसे लिए में थोड़ा बाहर निकल गया और थोड़ा आप लोगको इन्फोर्मेशन और तो मैं रायपूर से कलकत्ता के लिए फ्लाइट लिया अल्मोस साड़े आट बजे की फ्लाइट थी और मैं यहाँ पर दस बजे पहुंच चुका हूँ इंडिगो फ्लाइट थी मेरी फ्लाइट प्राइज थी 5000 रुपए अब मैं हूँ कलकत्ता एयरपोर्ट में और कलकत्ता एयरपोर्ट से मेरी फ्लाइट है क्वालालंपूर के लिए बारा बचकर 45 मिनट और अभी अल्मोस 17 हो रहा है तो अल्मोस 15-20 मिनट में बोर्डिंग तो सबसे पहली फ्लाइट लेना है में कनेक्टिंग फ्लाइट है कलकत्ता टू कौलालंपूर कौलालंपूर टू जकारता इंडोनेशिया के लिए मैंने लास्ट वीडियो में बताया था इंडिया से कहीं भी डारेक्ट प्लाइट नहीं इंडोनेशिया के लिए आपको कने सीजमीजब से ट्रेवल कर रहा हूं तो बढ़ एकता से जाने के लिए हता से उनकर फ्लाइट जो है सस्ती मिलेगी other जगासे तो अब कल्काता से मलेशिया जा सकते हो इंडोनेशिया भी जा सकते हैं लेकिन तो उसका भी ब्लॉक जरूर हो तो बने रहिएर चैनल मेरा अगर सब्सक्राइब नहीं किया और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कि अगर अब अब शक्रड़ से तो तो करेंगा मोग्या कलकता से सिंगपुर भी है और कलकत्ता से फिलिपिन्स भी है और मतब यह जो कंट्रीस है ना कलकत्ता से आपको चीफ रेट में मतब फ्लाइट मिलती है अगर आप मुंबाई बैंगलॉर में रहते हो तो डारेक्ट वहां से निकल लो तो वह ज्यादा बेटर है क्योंकि मैं 36 गड़ से ट्रेवल करो और 36 इस गड़ में इंटरनेशनल एर्पोट है नहीं तो मैं उस चीज के हिसाब से बता रहा हूं कलकत्ता से आप कहा कहा से चीफ फ्लाइट मतब कहा कहा के लिए चीफ फ्लाइट ले सकते हो तो वह मैं पूरा आपको डीटेल दे रहा हूं मेरे पास टाइम है इसलिए मैं प्राइज नहीं बताया ना तो मेरेको कलकता राइपू टू कलकता तो पांच हजार पड़ा कलकता टू इंडोनेशिया मेरेको 27000 के आसपास पड़ा रीटन तो मैं कलकता टू जकार्ता जा रहा हूं 27000 रिटन जकार्ता से शुरुभया जा रहा हूं तो उसका रिटन है 10,000 के आसपास तो अल्मोस 37,000 हो गया और 10,000 रिटन मानके चलिए इसका कलकता से रायपूर 47,000 हो गया अल्मोस 50,000 रुपए की मेरी फ्लाइट टिकीट हो गई 36 गड़ से इंडोनेशिया के लिए मैं जहां जहां जा रहा हूं तो कि आर भी वहाँ पर मैं 3-4 फ्लाइट आर लेने वाला हूं बाद में होगा वो वो ब्लॉग में रही है तो पता चलेगा तो अल्मोस मेरी नकुद करभाव कर रहा हूं और जाकार्ता इसलिए लान कर रहा हूं के थ्यूंकि कि दूसरी जो मैं कनेक्टिंग फ्लाइट देख रहा था तो उसमें मेरे को ट्र्रांजिक्ट वीजा लेना पड़ रहा था और लेना बाह्त श्मूच वाला काम है बहुत Cory्रेटिटेंग वाला काम है तो बैटर है कि मैं जकारता उतर जाओ वहाँ पर अपना वीजा ले लूँ इंडोनेशिया में इंटर हो जाओ उसके बाद इंडोनेशिया में मैं वीजा लेने के बाद कहीं भी घुम सकता हूं को कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे को तो वह ज्यादा बेटरी क्योंकि फिर मलेशिया में ट्रांजीट लो फिर एएरपोर्ट चेंज करो तो वह ज्यादा खरचा हो जब जाएगा और ज्यादा ताम जहाम वाला सिस्टम हो जाएगा तो सच्छा है कि इस कंट्री में पहले में लैंड हो जाओ उसके बाद जो हाँ अब भी भी भूरिंग फुला नहीं है यह मेरा बोर्डिंग एरिया है ha ha ha. कि खैसे कि भूर्डिंग हो गी गूटेडर में घुषाओ कलकटा के बहार से तो गेट चार का यूज युस्स किया है तो अगर आप अप बहार एइरपोट आ रही वगो कलकात्ता में अगर आप बाहर नहीं निकलते हो तो फोड़े दिर पहले इस तरीकसे ट्रांजिट कर सकते तो इसलिए आप ट्रांजिट कर सकते बाहर निकल जा रहे हो और बाहर से फिर अंदर इंट्री रे तो गेट नमबर 4 है इंट्री के लिए इंटरनेशनल इंट्री के लिए ठीक है और कुछ आच्छा तो मुझे जो है नमबर है वो कैसे पता चला कि मेरी बोडिंग वहां से होगी तो मुझे पता चला यहां पर जो टाइम लेश्ट है प्लाइट चार्ट लेश्ट है उसके दुरू पता चला मैं आपको दिखाता हूँ अब आएगा एरिश्या क्वालनमपूर जीरो नाइट जीरो नाइट जीरो नाइट जीरो नाइट एंड सामने एमिग्रेश्चन रेन सेकुरेटी उसके बाद निकल जाओ फॉर एंड तो ज्यादा ताम जाम नहीं है तो वन बाइवन मेरे वीडियो पे कंटिन्यू करता हूं तो वेट और बहर जो चाट लिस्ट था उसमें एच लिखा वा था सदस्सिल्ए मुझे यह पता था और भी अगर मुझे दूसरा जगह चाट लिखता है तो मैं दिखाता हूं वहां पर लिखा रहता है तो ठीक है अगर मेरा और कुछ इंफ्पोर्मेशन छूड़ जाता है बोलते ब अगर मैं कुछ कुछ भूलता हूं ना तो मैं आपसे वीडियो टाइटल बना के डाल दोंगा अब हर चीद तो याद नहीं रह सकता है कि तब याद आपके डीटल देता रहूं ठीक है ना तो मैं पूरा सब्सक्राइबर बड़े तो वेट मैं बोर्डिंग करता हूं सब्सक्राइबर इमिग्रेशन फिर सेक्यूरेटी यहां पर ऐसा है तो बने रहीएगा ठीक है तो मैंने सिक्रेटी चेक कर लिया यहांपर से जज्स सेक्यूरेटी खतम हुआ और मैरे जश्ट पीसे आप इंटरनेशनल सीम भी खरीद सकते हो अगर आपको खरीदना है यह तो इंटरनेशनल रिचेर्ज कर लो या वहां जाके सीम खरीद सकते हूं बड़ ज़स्स सेकुरेटी खतम होने के पास इंटरनेशनल सीम है और यहां पर दुकाने हैं और जस्ट आगे पूरा बोर्डिंग गेट है ठीक है तो ज्यादा कंफ्यूज मत हुए और ज्यादा नर्वस पर ना हुए क्योंकि मेरे साथ एक मुझे एक जन मिला जो बहुत नर्वस हो गएदे पहली बार इंटरनेशनल ट्रावल कर रहे तो मैंनों को रिलाक्स कर रहा है चिल कर आए कोई टेंशन नहीं है बहुत इजली हो जाता है तो आप देख सकते हो अब मैं एंट्री कर रहा हूं यहां पर लाइन से गेट है लंब आएरपूर्ट आएए और छिल कीजिए अपने ठाइम पर पहुंचिए और यह फ्लाइट अंतरी है ठीक है तो मैं थोड़ा बहुत शौपिंग कर लेता हूं देख लेता हूं मेरा सब्सक्राइम पर हो चुका है और कुछ और डिटल बताना होगा तो मैं आगे पॉलालंप पूर पहुंच के डीटेल्स बताता हूं में हम अपने प्लाइट का कर रहे हैं इंतजार कि अभी भी अपने पास बहुत टाइम है और बहुत जल्दी हो गया हर चीज . Living life, everyday, later night, not okay, all I want, and I pray, all I need, are some better days Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I haven't seen clearer I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving I like to be, my own worst enemy, there's no risk if you don't try it anything Soo I'ma just get byin' everything See you in the next life, hope to be a better me I don't think that my head's on straight Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray What's wrong with me? I just feel weight Pushing on my chest and it squeeze till I suffocate Better change my mindset, meditate It's pretty cool that I'm alive and have better days I could walk, see, hear, I should celebrate Think I could change my mind, maybe elevate Living life, every day, late at night, not okay All I want, and I pray, all I need are some better days Yeah, all I need are some better days Cause all I want, and I pray, I believe in the better days I'm kinda stuck between a rock and a hard place Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great But I also want a future where I'm okay Living life is doing lots of cocaine Wait, no, it's living with no shame Wait, no, it's sleeping in on Sundays I guess it's different for each of us and it's okay Well, I just wanna be happy How'd I get there? Hmm, glad that you asked me I think it's different for everyone Some of us need work, others need fun Some of us need purpose to overcome But try to do what you love